हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों, जो लोग बिहार से हैं या बिहार में जॉब करने की इच्छा रखते हैं उनके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। बिहार की आपकी Bihar state cooperative bank limited ने लेटेस्ट वैकेंसी अनाउंस कर दी है, जो कि असिस्टेंट मल्टीपर्पज़ पोस्ट के लिए। तो आज इस वीडियो में बात करेंगे इसी के डिटेल्स के बारे में है, क्या है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, कौन कौन अप्लाई कर सकते हैं और हम कैसे अप्लाई कर सकते हैं। तो लेट्स do it. दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब कर लें। अगर आप चाहते हैं कि आपको इस तरह की government jobs की इन्फॉर्मेशन, प्राइवेट jobs की इन्फॉर्मेशन या वर्क फ्रॉम होम jobs की इन्फॉर्मेशन टाइमली आपको मिल जाए। और हाँ, सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा। और दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले एक काम और करिएगा, इस वीडियो को जरूर शेयर करिएगा अपने दोस्तों के पास, ताकि उन लोग उनके पास भी jobs की इन्फॉर्मेशन टाइमली पहुँचते रहे। दोस्तों, बात करते हैं इस वैकेंसी के बारे में। तो दोस्तों, आप जानते हैं कि जो कोऑपरेटिव बैंक्स होते हैं, ऑलमोस्ट इंडिया के हर स्टेट में कोऑपरेटिव बैंक्स होते हैं, जो ये बैंक की तरह ही काम करते हैं। तो इसी कैटेगरी में जो बिहार के जो कोऑपरेटिव बैंक्स है, जिसमें दो कैटेगरीज हैं, वहाँ पे लेटेस्ट वैकेंसी अनाउंस कर दी गई है, जो है मल्टीपर्पज़ के लिए, यानी ये कोई कोई भी काम कर सकते हैं। जैसे नॉर्मली क्या होता है, बैंक्स में आप देखेंगे क्लर्क के काम होते हैं, मैनेजर से काम होते हैं, प्यून के काम होते हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो मल्टीपर्पज़ होते हैं, मतलब कि अगर कोई एबसेंट है तो उसके बदले में वो काम करते हैं, या कोई भी काम उनको जो बैंक के जो भी ऑफिशियल्स होंगे, जो अपर हैंड पे जैसे मैनेजर होंगे या सीनियर मैनेजर होंगे, जो भी कहते हैं वो करना पड़ता है। तो उसी कैटेगरी में वैकेंसी अनाउंस की गई है। दोस्तों, बात करते हैं सबसे पहले इंपॉर्टेंट डेट्स की। तो इंपॉर्टेंट डेट्स में जो एप्लीकेशन आपकी ऑनलाइन सबमिट होगी, इसकी डेट्स जो है 9 मार्च 2021 है और लास्ट डेट है 26 मार्च 2021। That means कि आपकी एप्लीकेशन ऑलरेडी स्टार्ट हो गई है, तो इसको आप अप्लाई कर सकते हैं। अब दोस्तों, बात करते हैं एप्लीकेशन फ़ीस डिटेल की। तो एप्लीकेशन फ़ीस डिटेल बहुत ही इंपॉर्टेंट रखता है किसी भी jobs के लिए। तो इस कैटेगरी में भी जो भी जनरल कैटेगरी के ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स हैं, उनके लिए जो एप्लीकेशन फ़ीस रखी गई है वो है सेवन फिफ्टी रुपीज़। वहीं पे एससी, एसटी और पीएचडी कैंडिडेट्स जो हैं उनके लिए फाइव फिफ्टी रखी गई है। ऑनलाइन आपको पेमेंट करना है। पेमेंट का मोड आप कोई भी चूज़ कर सकते हैं, जैसे आपका डेबिट कार्ड होगा, क्रेडिट कार्ड होगा, यूपीआई हो गया या वॉलेट हो गया। तो किसी माध्यम से जो आपके पास अवेलेबल हो उसे आप पेमेंट कर सकते हैं। दोस्तों, बात करते हैं वैकेंसी डिटेल्स की। तो यहाँ पे दो तरह की वैकेंसीज आपको मिलेंगी। पहली होगी आपकी the Bihar state cooperative bank limited, जिसमें आपके टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज है 19, और दूसरी आपकी होगी डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक, जिसमें टोटल वैकेंसीज आपकी 191। अब बात करते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन की। तो आपने पोस्ट ग्रेजुएशन किया होगा किसी भी स्ट्रीम्स में, साथ ही आपके पास नॉलेज होनी चाहिए कंप्यूटर की, और उसके साथ ही आपके पास आ, कोई भी डिग्री का कंप्यूटर से रिलेटेड कोई भी आपके पास डिग्री होना चाहिए। जैसे नॉर्मली होता है कि DCA diploma in computer application, इस तरह की कोई भी डिग्री आपके पास होनी चाहिए, जो कि कंपलसरी है इस पोस्ट के लिए, क्योंकि आप जानते हैं कि आज के डेट में सब कुछ ऑनलाइन ही होता है, कंप्यूटर पर ही होता है, तो उसके लिए बहुत ही मस्त चीज़ है। अब दोस्तों, बात करते हैं कैटेगरी वाइज वैकेंसी डिटेल्स की। जैसे आप जानते हैं कि टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी जो है टू हंड्रेड है। इसमें जो डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक है, इसमें अनरिजर्व के लिए जो वैकेंसीज है वो एट्टी टू है, ई डब्ल्यू एस के लिए आपका सेवनटीन है, बी सी यानी आपको बैकवर्ड क्लास के लिए फिफ्टीन है, एम बी सी एक नया कैटेगरी जो ऐड किया गया है that is most backward class, इसमें आपका थर्टी है, डब्ल्यू बी सी है आपके फोर, और एससी के लिए 31 है, एसटी के लिए आपका 2 है। इस तरह के 181 वैकेंसीज आपकी हो रही हैं डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक में। वहीं बात करते हैं the Bihar state cooperative bank limited की, तो उसमें आपकी जनरल कैटेगरी के लिए 11, ईडब्ल्यूएस के लिए 2, बीसी के लिए 1, एमबीसी के लिए 3, डब्ल्यूबीसी के लिए 2, एससी के लिए कोई नहीं और एसटी के लिए कोई वैकेंसी इसमें नहीं है। तो इस तरीके से टोटल वैकेंसी आपकी 18 होती हैं। अब दोस्तों बात करते हैं एज लिमिट की, क्योंकि आप जानते हैं गवर्नमेंट जॉब में एज की क्राइटेरिया बहुत बड़ी होती है, तो उस कैटेगरी में जो मिनिमम एज आपकी होनी चाहिए वो 21 ईयर्स होनी चाहिए और मैक्सिमम जो एज हो वो 33 ईयर्स होना चाहिए। जो एज की गणना आपकी होगी 1 जनवरी 2021 के अनुसार होगी। इसके साथ ही जो एज में रिलैक्सेशन मिलता है एज पर गवर्नमेंट रूल्स है, एस सी एस टी के लिए आपका 5 ईयर्स, ओ बी सी के लिए 3 ईयर्स, वो सारे रूल्स इसमें अप्लीकेबल हैं। दोस्तों बात करें सिलेक्शन प्रोसेस का, तो सिलेक्शन प्रोसेस में सबसे पहला अहम पॉइंट होता है कॉल लेटर का। तो कोई भी कॉल लेटर जो है आपके घर पर सेंड नहीं किया जाएगा, आपको कॉल लेटर जो है ऑनलाइन ही डाउनलोड करना पड़ेगा, जो कि साइट है आपकी B S C B dot co dot in. और जो एग्ज़ाम का आपका डेट दिया गया है ये टेंटेटिव है अप्रैल में, मीन्स आपका मार्च चल रहा है और आपका नेक्स्ट मंथ ही आपका एग्जाम है। मोस्ट प्रॉब्ली डेट अभी अनाउंस नहीं किया गया, लेकिन अप्रैल में आपका एग्जाम्स होंगे। दोस्तों बात करते हैं सैलरी स्ट्रक्चर का, तो जो सैलरी स्ट्रक्चर है इसको बोलते हैं गवर्नमेंट पे स्केल आपका होगा, जो ग्यारह हज़ार सात सौ पैंसठ से लेकर इकतीस हज़ार पाँच सौ चालीस का बीच में स्केल है। क्योंकि गवर्नमेंट में जानते हैं कि जो भी सर्विस में काम करते हैं लोग, उनका एक पे स्केल का रेंज होता है, तो उसमें आप इस कैटेगरी में बिलोंग करेंगे। दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट एग्जामिनेशन का। दोस्तों एग्जामिनेशन इसमें दो पेपर्स होंगे, आपका एक होगा प्री और दूसरा होगा मेन। दोनों का अलग अलग क्राइटेरियाज होते हैं। तो जो प्री एग्जाम होगा इसमें आपको इसमें आपके इंग्लिश लैंग्वेज के पेपर होंगे, जिसमें नंबर ऑफ क्वेश्चन होंगे थर्टी में और जो है मैक्सिमम मार्क्स होंगे आपके थर्टी। ड्यूरेशन होगा ट्वेंटी मिनट्स का और इसमें आपके मीडियम ऑफ एग्जाम होगा और आपका इंग्लिश होगा। सेम जो अगला क्वेश्चन पेपर आपका होगा रीजनिंग का, जिसमें थर्टी फाइव मार्क्स के थर्टी फाइव मार्क्स के क्वेश्चन होंगे। इसमें भी आपको टाइम दिया गया है ट्वेंटी मिनट्स का और जो दोनों लैंग्वेज में होगा यानी इंग्लिश और हिंदी में आपका ये दोनों होगा। देन आपका नेक्स्ट होगा क्वांटिटी एप्टीट्यूड, जिसमें भी आपके 35 क्वेश्चंस होंगे 35 मार्क्स के, और ये भी आपका 20 मिनट्स का होगा और ये भी आपके दोनों मीडियम्स में यानी इंग्लिश और हिंदी में आपके होंगे। इस तरीके से टोटल आपका 60 मिनट्स का पेपर होगा और 100 मार्क्स के पेपर्स होंगे। अब बात करते हैं मेन एग्जामिनेशन के, यानी ऑनलाइन जो सेकंड एग्जाम होगा उसमें आपके मल्टीपल पेपर्स होंगे, जिसमें आपके रीजनिंग होगा, कंप्यूटर नॉलेज होगा, जनरल अवेयरनेस होगा, इंग्लिश लैंग्वेज होगा, हिंदी लैंग्वेज होगा और क्वान्टिटी एप्टीट्यूड्स होगा, जिसमें आपके नंबर ऑफ क्वेश्चन होंगे फोर्टी और सबके मैक्सिमम मार्क्स भी होंगे फोर्टी। और जो टाइम ड्यूरेशन दिया गया है हर सब्जेक्ट का अलग अलग होगा। इसमें आपका रीजनिंग के लिए थर्टी फाइव मार्क्स होंगे, कंप्यूटर नॉलेज के लिए ट्वेंटी मिनट्स दिए गए होंगे, जनरल अवेयरनेस के लिए ट्वेंटी मिनट्स दिए गए हैं, इंग्लिश लैंग्वेज या हिंदी लैंग्वेज के लिए थर्टी फाइव मिनट्स होंगे, क्वांटिटी एप्टीट्यूड्स के लिए थर्टी फाइव मिनट्स होंगे। और जो सारे पेपर आपके होंगे ये बाई लैंग्वेज बाई लैंग्वेज में होंगे, that means आपके इंग्लिश और हिंदी में होगा। स्पेशली जो लैंग्वेज के पेपर होंगे वो पर्टिकुलर लैंग्वेज में ही होंगे। सपोज एक इंग्लिश का अगर लैंग्वेज का पेपर है तो इंग्लिश में ही होगा और हिंदी लैंग्वेज का पेपर है तो हिंदी लैंग्वेज में ही होगा। बाकी सभी पेपर जो है आपके बाई लैंग्वेज होंगे। तो इस तरीके से टोटल आपके 150 मिनट्स का जो मेन पेपर होगा और इसमें आपको 200 मार्क्स के क्वेश्चन होंगे। अब ध्यान रखने की बात यह है कि दोनों ही में यानी आपके प्री में और मेन में ही माइनस मार्किंग है यानी नेगेटिव मार्किंग है। अगर आप कोई एक गलत सवाल का जवाब देते हैं तो आपको पॉइंट टू फाइव परसेंट यानी वन फोर्थ मार्क्स आपके कट किए जाएंगे। दोस्तों बात करते हैं कि ऑनलाइन एग्जामिनेशन कैसे होंगे और कहां पर होंगे। दोस्तों जो भी ऑनलाइन एग्जाम ये होगा ये बिहार में दो अलग अलग सेंटर्स बनाए गए हैं, जिसमें आपके बिहार का आरा है, औरंगाबाद, भागलपुर, दरभंगा, गया, मुजफ्फरपुर, पटना, पुरैना और समस्तीपुर, ये लोकेशंस हैं। इन लोकेशन पे आपके ऑनलाइन एग्जाम्स होंगे। अब बात करते हैं दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट का अप्लाई कैसे करना है। तो सिंपली अप्लाई करने के लिए आपको इसकी साइट पर जाना चाहिए, जाना है और साइट पर जाने के बाद आपको अप्लाई नाउ पर क्लिक करना है। वहाँ पे सारा एप्लीकेशन आपको फिल करना है, जिसमें आपको फोटो, सिग्नेचर, डॉक्यूमेंट्स जो भी है सारे अटैच करने हैं और उसका सबमिट आपको कर देना है। ध्यान रखिएगा इस पेपर, इस जॉब को अप्लाई करने से पहले सारी जो नोटिफिकेशन है उसको प्रॉपरली रीड कर लीजिएगा, स्टैंड कर लीजिए, कोई इसमें मिस, कोई गलत इन्फॉर्मेशन ना ऐसे फिल कर दीजिएगा या कोई चीज़ ऐसे मिस हो जाए जिससे आपको बाद में परेशानी हो। तो दोस्तों ये था पूरा डिटेल्स आपकी इस jobs के बारे में, यानी इस वैकेंसी के बारे में। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो को पसंद आया तो एक लाइक तो जरूर बनता है, साथ ही इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के पास जरूर शेयर करें ताकि वो लोग भी इस जॉब के बारे में इन्फॉर्मेशन ले सके और अप्लाई कर सके। पूरा वीडियो देखने के लिए प्यारपूर्वक धन्यवाद।